जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और करेंट अफेयर्स 2020 के लिए एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम करेंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे, यानी कि जो भी घटनाएं या जो भी इवेंट्स आपके 2020 में पहली बार हुए हैं उन सभी को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। हालांकि यह जो वीडियो होगा वह दो भागों में होगा, तो ये इसका पहला भाग है और अगर आप लोगों का रिस्पांस इस वीडियो के ऊपर बहुत ही अच्छा होगा तो फिर मैं इसका दूसरा पार्ट भी लेकर के आऊँगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। और इससे पहले के जो भी आपके टॉपिक वाइज करेंट अफेयर्स के वीडियो हैं उन सभी की लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से भी आप उनको देख सकते हैं या फिर ऊपर के आई बटन पर क्लिक करके आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए पहले प्रश्न के साथ में शुरुआत करते हैं। हाल ही में रीफ टॉक्सिक सनस्क्रीन के ऊपर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन बना? तो ध्यान रखिएगा, पलाऊ दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने रीफ टॉक्सिक सनस्क्रीन के ऊपर प्रतिबंध लगाया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और पलाऊ देश की बात करते हैं तो इसकी राजधानी आपको मिलेगी गेरुल मड में। तो ये आप देख सकते हैं पलाऊ देश की लोकेशन। अगला प्रश्न है, सितंबर 2020 में किस राज्य में भारत के पहले चिकित्सा उपकरण पार्क की स्थापना के लिए आधारशिला रखी गई? तो ये आधारशिला रखी गई है केरल राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। इसके अलावा आपको ये ध्यान रखना है कि केरल राज्य में भारत की पहली समुद्री एम्बुलेंस सेवा जिसका नाम है प्रतीक्षा, इसकी भी शुरुआत की गई है। और केरल में अंतर्राष्ट्रीय महिला व्यापार केंद्र की भी स्थापना की गई है। तो ये सारी चीज़ें हमारे भारत में पहली बार हुई हैं। और भारत में कहाँ पर? तो भारत में ये हुई हैं केरल में। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, खादी व ग्रामीण उद्योग आयोग ने पहले रेशम प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना किस राज्य में किया है? तो ये आपका किया गया गुजरात राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और गुजरात में कहा तो गुजरात के सुरेंद्र नगर में KVIC के द्वारा पहले रेशम प्रसंस्करण संयंत्र की स्थापना की गई है। अगला प्रश्न है, मालवतपूर्णा 6 महाद्वीपों की सबसे ऊंची चोटियों पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली और सबसे कम उम्र की आदिवासी महिला बनी, तो ये किस राज्य से हैं? तो ध्यान रखिएगा ये है तेलंगाना राज्य से। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में नौसेना के द्वारा पहले महानेवी कनेक्ट 2020 अभियान की शुरुआत किस राज्य में किया गया? तो ये अभियान चला था महाराष्ट्र राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है, किस राज्य में पहली बार हिम तेंदुआ का सर्वेक्षण किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, जो हमारे हिम तेंदुए होते हैं उनका सर्वे करवाएगी उत्तराखंड की सरकार। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा और ये सर्वेक्षण ITBP के साथ में मिलकर के कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ध्यान आपको रखना है कि पहली बार हिम तेंदुआ का जो सर्वेक्षण है वह उत्तराखंड राज्य के द्वारा करवाया जाएगा। कौन सा राज्य आश्वस्त नाम से साइबर अपराध को रोकने के लिए एक पोर्टल खोलने वाला भारत का पहला राज्य बन गया? तो ये राज्य है आपका गुजरात, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा गांधीनगर, जो कि गुजरात की राजधानी है, वहां पर इसका उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है, दुनिया के पहले कृत्रिम मानव जिसका नाम है नियॉन, इसका निर्माण किस कंपनी ने किया है? तो इसका निर्माण किया है सैमसंग कंपनी ने। तो सैमसंग कंपनी की स्टार लैब्स है जिसके द्वारा दुनिया के पहले कृत्रिम मानव नियॉन का निर्माण किया गया है। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है सुरेश चंद्र शर्मा जी की। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जनवरी में इनकी नियुक्ति की घोषणा की गई थी और अब जाकर के हमारे यहाँ पर राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का गठन कर दिया गया है। भारत का कौन सा राज्य प्रकृति के संरक्षण के लिए IUCN के साथ एक समझौता करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये राज्य है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और यहाँ पर आर्किड पुष्प जो कि अरुणाचल प्रदेश में मिलता है उसको IUCN की रेड लिस्ट में दर्ज करवाने के लिए ये समझौता किया गया है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में भारत का पहला मॉडर्न स्पोर्ट्स गांव कौन बनेगा? तो ये आपका बन गया है बहादुरपुर और खीरी बीरान, जो कि आपको उत्तर प्रदेश राज्य में मिलेंगे, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो ध्यान रखिएगा कि भारत का पहला मॉडर्न स्पोर्ट गांव उत्तर प्रदेश के बहादुरपुर और खीरी वीरान में बन रहा है। जनवरी 2020 में एग्रीकल्चर लैंड लीजिंग पॉलिसी को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो पहला राज्य बन गया उत्तराखंड, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, भारत के पहले पशु युद्ध स्मारक यानी कि वार मेमोरियल फॉर एनिमल का निर्माण किस शहर में किया जाएगा? तो इसका निर्माण किया जा रहा है मेरठ में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और मेरठ कहाँ पर है? तो ये शहर आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि पहला युद्ध स्मारक ये बन रहा है मेरठ में।
अगला प्रश्न है, यूनिफाइड पेमेंट सर्विस शुरू करने वाला भारत का पहला टेलीकॉम ऑपरेटर कौन बना? तो ये बन गया है रिलायंस जियो, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जनवरी 2020 में भारत के पहले और सबसे बड़े वॉक थ्रू पक्षीशाला का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इसका उद्घाटन किया गया महाराष्ट्र राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो महाराष्ट्र में कहाँ? तो महाराष्ट्र में आपको मिलेगा मुंबई, और मुंबई में है वीर माता जीजाबाई भोसले उद्यान और चिड़ियाघर, जहां पर भारत के पहले और सबसे बड़े वॉक थ्रू पक्षीशाला का उद्घाटन सीएम उद्धव ठाकरे के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, किस शहर में मार्च 2022 तक भारत की पहली जलमग्न मेट्रो का संचालन प्रारंभ किया जाएगा? तो ये शहर है आपका कोलकाता, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो जलमग्न मेट्रो है वह हुगली नदी में चलेगी। अगला प्रश्न है, कोरोना वायरस का जो पहला मामला है भारत के किस राज्य में देखा गया? तो सबसे पहली बार कोरोना वायरस का मामला देखा गया था केरल राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, किस फुटबॉल क्लब से जुड़कर बाला देवी विदेशी फुटबॉल क्लब से जुड़ने वाली भारत की पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी बनी? तो ये फुटबॉल क्लब है रेंजर्स। कौन सा है? रेंजर्स फुटबॉल क्लब है और ये स्कॉटलैंड का एक फुटबॉल क्लब है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बाला देवी जो कि मणिपुर राज्य की फुटबॉल खिलाड़ी हैं, ये भारत की पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी बन गई हैं जो कि किसी विदेशी फुटबॉल क्लब से जुड़ी हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना के किस विमान ने पहली बार स्वदेशी जेट जैव इंजन का उपयोग किया गया? तो इस विमान का नाम है AN-32। क्या नाम है? AN-32। और इस विमान ने लेह हवाई अड्डे से उड़ान भरी थी और वहीं पर लैंडिंग भी की थी। तो ये प्रश्न ऑलरेडी आपका पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य से पहली फ्रूट ट्रेन को रवाना किया गया? तो ये जो आपकी पहली फ्रूट ट्रेन है ये चली थी आंध्र प्रदेश राज्य से। कहाँ से? आंध्र प्रदेश राज्य के ताडीपद्दी रेलवे स्टेशन से मुंबई के लिए इस ट्रेन को रवाना किया गया था और इसमें लदा हुआ था केला। अगला प्रश्न है, 14 फरवरी को मुंबई से किस शहर के लिए पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू की गई? तो ये शुरू हुई है मुंबई से पुणे के लिए, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और ये प्रश्न भी ऑलरेडी परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो ध्यान रखिएगा, केंद्रीय रोड हाईवे और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा इसे मुंबई शहर में हरी झंडी दिखाई गई थी।
अगला प्रश्न है, कौन सा रेलवे जोन ऊर्जा तटस्थ यानी कि एनर्जी न्यूट्रल बनने वाला भारत का पहला रेलवे जोन बन गया? तो इस रेलवे जोन का नाम है दक्षिणी मध्य रेलवे। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो ध्यान रखिएगा, दक्षिणी मध्य रेलवे जिसके कुल 13 रेलवे स्टेशन ऊर्जा तटस्थ हो गए हैं। ऊर्जा तटस्थ होने का मतलब यह है कि यहाँ पर जो भी स्टेशन पर उपयोग किए जाने वाली बिजली है वह आपकी सौर ऊर्जा के माध्यम से मिल रही है। और आपको नीचे बताना है कि दक्षिणी मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है। अरब क्षेत्र के पहले बराकाह परमाणु ऊर्जा प्लांट का संचालन किस देश में आरंभ हुआ? तो इसका संचालन आरंभ हुआ है संयुक्त अरब अमीरात में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और इसकी कुल क्षमता है 5600 मेगावाट, यानी कि कुल यहाँ पर 1400 मेगावाट की 4 इकाइयाँ लगाई गई हैं। तो बराकाह परमाणु ऊर्जा प्लांट इसका संचालन शुरू हुआ है संयुक्त अरब अमीरात, जिसे हम लोग UAE के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी 100 T20, 100 test match और 100 एक दिवसीय मैच खेलने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया? तो इस खिलाड़ी का नाम है रॉस टेलर, जो कि न्यूजीलैंड के एक क्रिकेटर हैं और इस प्रकार से ये दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं जिन्होंने 100 T20 match खेला, 100 टेस्ट मैच खेला और 100 एक दिवसीय मैच खेला हुआ है। AFC champions league के समूह चरण के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला भारतीय फुटबॉल क्लब कौन बना? तो पहला भारतीय फुटबॉल क्लब बन गया है गोवा फुटबॉल क्लब। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ का जो गोवा फुटबॉल क्लब है वह AFC champions league के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला भारतीय फुटबॉल क्लब बना है। अगला प्रश्न है, फरवरी 2020 में भारत के पहले फ्लोटिंग जेट्टी का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इसका उद्घाटन किया गया है गोवा राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और उद्घाटन किसने किया? तो जो हमारे केंद्रीय राज्य शिपिंग मंत्री हैं मनसुख मांडविया, इनके द्वारा इस पहले फ्लोटिंग जेट्टी का उद्घाटन किया गया। अगला प्रश्न है, एकीकृत वाहन पंजीकरण कार्ड लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो यहाँ पर पहला राज्य बन गया है मध्य प्रदेश, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और आपको यहाँ पर एक पॉइंट और भी ध्यान रखना है, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि यूनिफाइड ड्राइविंग लाइसेंस को लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा है, तो वह आपका है उत्तर प्रदेश। तो मध्य प्रदेश यहाँ पर unified vehicle registration card launch करने वाला पहला राज्य बना है।
फरवरी 2020 में पहला भारतीय प्रोटीन दिवस कब मनाया गया? तो ये दिवस पहली बार मनाया गया है, इसीलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। ध्यान रखिएगा, 27 फरवरी को भारत ने अपने पहले प्रोटीन दिवस को मनाया है और इसकी थीम थी प्रोटीन में क्या है। क्या था? प्रोटीन में क्या है। एक ट्रांसजेंडर महिला को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधिमंडल में शामिल करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो ये देश है आपका पाकिस्तान और पाकिस्तान के द्वारा आयशा मुगल को संयुक्त राष्ट्र प्रतिनिधिमंडल में यहाँ पर शामिल किया गया है। भारतीय रेलवे ने किस रेलवे स्टेशन पर पहले रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स को लॉन्च किया? तो ये जो पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स लॉन्च किया गया है ये आपका लॉन्च हुआ आसनसोल रेलवे स्टेशन पर, जो कि मिलेगा वेस्ट बंगाल में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि आसनसोल स्टेशन वेस्ट बंगाल पे पहले रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स को लॉन्च किया गया है। भारत का पहला व्यावसायिक LNG बस किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो ये प्रश्न भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ये लॉन्च किया गया है केरल राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और LNG का मतलब होता है लिक्विफाइड कंप्रेस्ड नेचुरल गैस और केरल के कोच्चि शहर में इसको लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, सार्वजनिक परिवहन को मुफ्त करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया? तो पहला देश बना है यूरोप का लग्जमबर्ग। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि लग्जमबर्ग जो कि यूरोप महाद्वीप का एक देश है, इसके द्वारा अपने यहाँ पर पर्यावरण के प्रति जो प्रदूषण है उसको कम करने के लिए सार्वजनिक परिवहन को यहाँ पर मुक्त कर दिया गया है। टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले भारतीय मुक्केबाज कौन बने? तो पहले भारतीय मुक्केबाज यहाँ पर दो लोग बने हैं, एक तो है पूजा रानी, दूसरे हैं विकास कृष्णन। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। हालांकि जो टोक्यो ओलंपिक है इसको पोस्टपोन कर दिया गया है, यानी कि 2020 की बजाय अब यह 2021 में जुलाई और अगस्त महीने में आयोजित किया जाएगा। तो पूजा रानी की बात करते हैं तो ये हरियाणा की बॉक्सर हैं और विकास कृष्णन यादव भी हरियाणा राज्य के एक बॉक्सर हैं। कौन सा राज्य स्वयं सहायता समूहों के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाने वाला देश का पहला राज्य बना है? तो ये राज्य है आपका उड़ीसा, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि महिला स्वयं सहायता समूहों के लिए मिशन शक्ति विभाग बनाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है उड़ीसा। अगला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक बल की पहली महिला उप महानिरीक्षक कौन बनी? तो ये आपकी बनी है नुपुर कुलश्रेष्ठ, और ये प्रश्न भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ध्यान रखिएगा, पहली महिला DIG बन गई हैं नुपुर कुलश्रेष्ठ। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है, इंडिया पोस्ट के द्वारा भारत का पहला डिजिटल पार्सल लॉकर सर्विस ये कहां पर लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि भारत का पहला digital parcel locker service Kolkata में लॉन्च किया गया है। किस कंपनी ने दुनिया का पहला गैर इंटरनेट आधारित डिजिटल भुगतान समाधान को लॉन्च किया? तो जैसे आप लोग फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम का यूज़ करते हैं और उसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है, लेकिन लावा ने लावा पे को लॉन्च किया है, जो कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी होगी जिसके माध्यम से आप बिना इंटरनेट के उपयोग किए हुए किसी भी प्रकार के लेन देन को कर सकते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी कि लावा। मार्च 2020 में डार्क स्काई नेशन घोषित किया जाने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया? तो ये प्रश्न भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर पहला देश बना है न्यू, तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और न्यू की बात करते हैं तो इसकी राजधानी आपको मिलेगी अलोफी में और लोकेशन आप देख सकते हैं प्रशांत महासागर में स्थित यह एक छोटा सा द्वीपीय देश है। दुनिया के पहले वाणिज्यिक उड़ने वाली कार का निर्माण भारत के किस राज्य में किया जाएगा? तो इसका निर्माण होगा गुजरात राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और कार का नाम क्या होगा? तो कार का नाम होगा पल we liberty और इसे बनाएगी कौन? तो नीदरलैंड की एक कंपनी है जिसका नाम है पल वी, उसके द्वारा गुजरात राज्य में दुनिया के पहले वाणिज्यिक उड़ने वाली कार का निर्माण किया जाएगा। अगला प्रश्न है, पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा स्थापित coalition for disaster resilient infrastructure का पहला सह अध्यक्ष देश कौन बना? तो यहाँ पर पहला सह अध्यक्ष देश बना है ब्रिटेन, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, भारत के पहले gas trading platform Indian gas exchange का पहला सदस्य कौन बन गया है? तो इसका पहला सदस्य बना है मणिकरण पावर लिमिटेड। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो भारत का पहला गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है इंडियन गैस एक्सचेंज, इसका पहला सदस्य बना है मणिकरण पावर लिमिटेड। किस राज्य की पुलिस टेसर्स गन का प्रयोग करने वाली देश की पहली पुलिस बनी है? तो ये बन गई है आपके गुजरात राज्य की पुलिस, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और टीजर्स गन की बात करते हैं तो यह एक प्रकार का इलेक्ट्रिक वीपन होता है जिसका यूज करेगी अब गुजरात राज्य की पुलिस। किस बैंक ने भारत के पहले प्रीपेड वॉलेट कार्ड इंकासू को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है करूर वैश्य बैंक ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि भारत का जो पहला प्रीपेड वॉलेट कार्ड है जिसका नाम है इंकासू, इसे करुण वैश्य बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया।
मेक इन इंडिया के अंतर्गत कोविड-19 की जांच के लिए डायग्नोसिस टेस्ट किट बनाने वाली पहली कंपनी कौन बनी? तो पहली कंपनी बन गई है यहाँ पर माई लैब। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो माई लैब जो कि पुणे में स्थित एक कंपनी है, इसके द्वारा कोविड-19 की टेस्टिंग के लिए my lab Pathodetect COVID-19 qualitative PCR kit का विकास किया गया है। भारत के किस राज्य में पहले खिलौना विनिर्माण क्लस्टर स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा कर्नाटक राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। कर्नाटक में कहाँ? तो ध्यान रखिएगा कर्नाटक के कोप्पल में भारत का पहला खिलौना विनिर्माण क्लस्टर की स्थापना की जाएगी। साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा किस शहर में पहले साइकिलिंग सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो ये आपके 3 शहरों में आयोजित होंगे, बेंगलुरु, दिल्ली और मुंबई, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी करेक्ट होगा। तो आयोजन कौन करवा रहा है? Cycling federation of India. अगला प्रश्न है, राबोबैंक्स ग्लोबल टॉप 20 2020 की सूची में शामिल होने वाली भारत की पहली डेयरी कंपनी कौन बन गई है? तो आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे यहाँ की अमूल कंपनी है वह पहली बार राबोबैंक्स ग्लोबल टॉप 20 2020 के लिए जो कंपनी की सूची जारी की गई थी उसमें 16वां स्थान हासिल किया है। कौन सा स्थान है? 16वां स्थान रहा है अमूल कंपनी का। केंद्रीय कैबिनेट ने रेलवे बोर्ड के पहले सीईओ के रूप में किसके नियुक्ति को मंजूरी दी है? तो बीके यादव जो कि रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं, उन्हीं को यहाँ पर रेलवे बोर्ड के पहले सीईओ के रूप में रेलवे मंत्रालय के द्वारा नियुक्त किया गया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में पहला नीले आसमान के लिए स्वच्छ हवा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day of clean air for blue sky कब मनाया गया? तो ये आपका मनाया गया है 7 सितंबर को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको इसकी थीम भी ध्यान रखनी है, तो इसकी थीम है क्लीन एयर फॉर ऑल। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में पहला कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा? तो ये प्रोजेक्ट आपका शुरू होगा जम्मू और कश्मीर राज्य में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो ध्यान आपको ये रखना है कि कनाडा के सहयोग से जम्मू और कश्मीर राज्य में भारत के पहले कैनबिस मेडिसिन प्रोजेक्ट की शुरुआत की जाएगी। किस राज्य की सरकार ने भारत के पहले एकीकृत वायु एम्बुलेंस सेवा को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है कर्नाटक राज्य की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा।
अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत की पहली किसान रेल किस राज्य से हरी झंडी दिखाकर रवाना की गई? तो किसान रेल के बारे में इस वर्ष के बजट में घोषणा की गई थी और दक्षिण भारत की जो पहली किसान रेल है इसको हरी झंडी दिखाई गई आंध्र प्रदेश राज्य से। और ये कहाँ पर गई है? तो ये गई है दिल्ली के आदर्श नगर रेलवे स्टेशन तक। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाता है कि भारत की पहली किसान रेल कहाँ से कहाँ तक चली है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि महाराष्ट्र के देवलाली से बिहार के दानापुर तक इसका संचालन किया गया। अगला प्रश्न है, सितंबर 2020 में भारत के किस मेट्रो ने पहले आई automatic train supervision signal system को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है दिल्ली मेट्रो ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, घड़ी निर्माता कंपनी टाइटन ने किस बैंक के साथ मिलकर पहली कॉन्टैक्टलेस पेमेंट घड़ी को लॉन्च किया? तो ये इन्होंने लॉन्च किया है SBI के साथ में मिलकर के। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और टाइटन कंपनी की बात करते हैं तो ये टाटा समूह का एक ब्रांड है जो कि दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी घड़ी निर्माता कंपनी है। अगला प्रश्न है, सतत विकास लक्ष्यों के लिए सॉवरेन बॉन्ड जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो पहला देश बन गया है मैक्सिको, जो कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप का एक देश है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि सतत विकास लक्ष्य, जिसे हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कहते हैं, इसके लिए सॉवरेन बॉन्ड को जारी करने वाला पहला देश बना है मैक्सिको। अगला प्रश्न है, सितंबर 2020 में किस एयरपोर्ट पर भारत के पहले निजी जेट टर्मिनल को खोला गया? तो ये आपका खोला गया है दिल्ली एयरपोर्ट पर, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और यहाँ पर मैंने एयरपोर्ट से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें लिखी हुई हैं जिनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि आप ये ध्यान रखिएगा कि फिमिसिनो एयरपोर्ट पहला कोविड-19 5 स्टार रेटिंग वाला एयरपोर्ट बन गया है और दिल्ली में भारत के पहले निजी जेट टर्मिनल को यहाँ पर खोला गया है। नैतिक, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ब्लॉकचेन और साइबर सुरक्षा पर पॉलिसी लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो ये राज्य है आपका तमिलनाडु। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि नैतिक, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ब्लॉकचेन और साइबर सुरक्षा के ऊपर तमिलनाडु राज्य की सरकार के द्वारा एक पॉलिसी लाई गई है और इस प्रकार से पॉलिसी लाने वाला तमिलनाडु भारत का पहला राज्य बना है। भारत ने किस देश के लिए पहला फेरी जहाज सेवा MCP लिंज लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है भारत ने मालदीव के लिए, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो हमारे शिपिंग मंत्री हैं मनसुख मांडविया, इन्हीं के द्वारा केरल राज्य से मालदीव की राजधानी माले को जोड़ने के लिए पहली फेरी जहाज सेवा MCP लिंज को लॉन्च किया गया।
भारतीय नौसेना के इतिहास में पहली बार हेलीकॉप्टर स्टीम पर्यवेक्षक के रूप में किन दो महिला अधिकारियों को नियुक्त किया गया? तो दो अधिकारी कौन हैं? एक तो है कुमुदनी त्यागी, दूसरी है रीति सिंह। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी यानी कि ए और बी दोनों करेक्ट होगा। तो दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं, एक है कुमुदनी त्यागी, दूसरी है रीति सिंह। सितंबर 2020 में किस बैंक ने अपनी तरह का पहला कॉन्टैक्टलेस डिजिटल सुविधा सेफ पे को लॉन्च किया? तो ये यहाँ पर लॉन्च किया है IDFC first bank ने। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि IDFC first bank के द्वारा अपना पहला Brand Ambassador किसे बनाया गया है? तो वो बनाया गया है अमिताभ बच्चन जी को। सितंबर 2020 में पहली राफेल महिला फाइटर पायलट के रूप में किसकी नियुक्ति की घोषणा हुई है? तो यहाँ पर नियुक्ति की गई है शिवांगी सिंह की। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। वैसे चर्चित महिलाओं के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर ऊपर के आई बटन पर क्लिक करके भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की पहली क्षेत्रीय रैपिड पारगमन प्रणाली ट्रेन यानी कि भारत की पहली regional rapid transit system train किस शहर के लिए चलेगी? तो ये आपकी चलेगी दिल्ली से मेरठ के लिए। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। और कुछ अन्य चीज़ें भी आइए यहाँ पर जान लेते हैं। असम राज्य के द्वारा बच्चों के लिए पहला अखबार लॉन्च किया गया है और इसका नाम रखा गया है the Young's mind. क्या नाम है? इसका नाम रखा गया है the Young's mind. इसके बाद में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक बनी है, इनका नाम है उषा पांडे। और भारत का पहला फुटबॉल प्रशिक्षण ऐप जिसका नाम है इंजोगो, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो हमारे खेल और युवा मामलों के जो मंत्री हैं किरण रिजिजू, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। तो ये हमने पहले पार्ट को डिस्कस कर लिया है। अगर आप लोग इस वीडियो के ऊपर 1000 से ज़्यादा लाइक देंगे तो मैं इसका दूसरा पार्ट जल्द ही लेकर के आऊँगा। बाकी कल की जो हमारी वीडियो होगी उसमें हम लोग 2020 के खेलों को छोड़ करके जितने भी पुरस्कार दिए गए हैं उन सभी पुरस्कारों को डिस्कस करेंगे। और दूसरे वीडियो में मेरी कोशिश रहेगी कि जो भी ऐप और पोर्टल लॉन्च किए गए हैं 2020 में उन सभी को हम लोग डिस्कस करें। बाकी आपको वीडियो को देखने के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इसको शेयर करना है। आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन शेयर नहीं करते हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर भी ज़रूर किया करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।